नमस्कार दोस्तों केके एक्जाम फाइट में आपका स्वागत है कैसे हैं आप सभी उमीद है आप सभी सही होंगे चलिए दोस्तों आज मैं एनेफेल यानि नेशनल फैर्टेलाइजस लिम्टेड से कुछ मात्पोर जानकारी लेकर आया हूँ जो की दोस्तों इसकी नई वेकेंसी के बारे में है दोस्तों हम इसमें बात करेंगे कि इसकी नई वेकेंसी कब तक आ सकती है दोस्तों वीडियो को पूरा जरूर देखें तब ही आपके समझ में आएगा कि इसकी नई भरती कब तक आने माली है जानकारी देने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है अगर आप चैनल पे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और अपने दोस्तों में सेर जरूर करें अगर वीडियो अच्छा लगे अगर जानकारी अच्छी लगे तो लाइक जरूर करें क्योंकि दोस्तों हम सभी तरह की भरतियों के बारे में जानकारी लेकर आते रहते हैं इसलिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं चैनल दोस्तों बात करते हैं कि इसकी वैकेंसी कब तक आने माली है दोस्तों पिछली वैकेंसी का कुछ डाटा मैं आपको दिखाना चाहूंगा कि कब कब इसकी वैकेंसी आई थी और आगे कब तक आने की मतलब आगे कब तक आ सकती है इसकी भरती दोस्तों जो 2019 में भरती आई थी उसका अप्लिकेशन फार्म नव साथ 2019 को मतलब इस्टार्ट हो गया था और इसकी लास्ट देट थी आठ आठ यानि आठ अगस्त 2019 इसकी लास्ट देट थी और इसका जो एडमेट कार्ड था वो 22 अगस्त 2019 को आ गया था इसका एक्जाम जो हो गया था 31 अगस्त 2019 को इसका एक्जाम भी हो गया था अब बात करते हैं 2020 की 2020 की जो वाइकेंसी आई थी इसका अप्लिकेशन स्टार्ट हो गया था 23 दिसंबर 2020 को लास्ट डेट थी 12 जनवरी 2021 और एडमेट कार्ड इसका आया था 27 जनवरी 2021 और इसका जो इक्जाम हो गया था 2021 में जो वाइकेंसी आई थी उसका क्या डिटेल था देखिए दोस्तों जो हजार 2022 मतलब 2021 में जो भरती आई थी उसका अप्लिकेशन स्टार्ट हुआ था 30 सितंबर 2021 को इसका अप्लिकेशन फार्म अप्लाई होना सुरू हो गया था इसकी लास्ट डेट थी 21-10-2021 यनी 21 अक्टूबर 2021 और एडमेट कार्ड इसका आ गया था 13 दिसंबर 2021 को इसका जो एक्जाम हुआ वो 16 दिसंबर से लेकर 19 दिसंबर के बीच इसका एक्जाम हो गया था जो कि दोस्तों इस समय ये वरतमान में वैकेंसी चल रही है इसका स्किल टेस्ट हो गया है डाकूमेंट स्वेरिफिकेशन भी हो गया है फाइनल मेरिट लगने वाली है अब बात करते हैं दोस्तों इसकी नई वैकेंसी कब तक आ सकती है ये सारे मतलब ये सारे डेटा के माध्यम से मैं आपको बताऊंगा कि इसकी कब वैकेंसी आने वाली है पिछली डेटा के माध्यम से मैंने इसकर्स निकाला है कि इसकी वैकेंसी कब तक आ सकती है दोस्तों इसकी जो वैकेंसी है जुलाई से लेकर अक्टूबर के बीच आपकी वैकेंसी देखनों को मिल जाएगी जुलाई से लेकर अक्टूबर के बीच आपको ये वैकेंसी आपको देखने को मिल जाएगी जो कि दोस्तों बहुत अच्छी नियूज है आपके लिए इसलिए इसी बात पर आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें अपने दोस्तों में सेर जरूर करें इसी तरह की जानकारी पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि जब भी कोई वैकेंसी आए आप तक सबसे पहले वीडियो के माध्यम से आपको जानकारी दे सकें दोस्तों आज के लिए इतना ही फिर मिलेंगे ने इस्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई